तर आप शुरू से लेकर लास तक ये वीडियो शुरू करता हूं आज यहां बात करने वाले हैं creative common license के बारे में किस तरह से यूज कर सकते हैं اور अपने view ज्याद से ज्यादा लोगों तक हमारी ज्यादा लोग को देखने है तो वहाँ पर आपने लास उप्षिन होती है यह स्टेंडर यूटीव यह से टेईटिवमशन वहांबंट तो बहुत आगर वहांपर बैनर ढर्रेकर कामरी आप अन्यूद इसलिए कर देते हैं तकी बहुत है कि हमारे जो जड़ होता है कि हमारे चैनल के तुरुही ज्यादा ज्यादा लोग हमारे ट्रेलर को देख कांगे लेकिन बहुत सारी यहीं होती हैं जिनके के आई टक डीसे फाइदा भी जो है लिया है तो वहां पर क्या है कि अब कोई गैनर जो है अगर अपलोड करता है अपने ट्रेलर को और वहां पर देता है क्रेटिव कॉमंट जो है लाइसे को कि आप उस ट्रेलर को जो है यहां किसी मूवी को यूज कर सकते हैं आपको यूटीव पर बहुत साड़ी ऐसी वीडियो मिल जाएंगी जो क्रेटिव कॉमंट के अंदर आती है और उनके जो प्रमीशन देते हैं कि यस आप इस वीडियो को डाउलोड करने के बाद पर अपलोड कर सकते हैं और वहां पर आपको देना होता है क्रेटिव कॉमंट क लाइसन देते हैं तो वहां पर आपको भी जो है मेरी तरह क्रेटिव कॉमंट लाइसन्स ही जो है देना पड़ेगा आप उन्हें वीडियो को अप्लोड करते हैं और उससे अपने चैनल अपलोड करते हैं तो आप समझ सकते हैं कि आपकी मेहनत बहुत ही ज्यादा कम होगी सिर्फर सिर्फ आपको थोरा सा मुजिक करना पड़ेगा थोरा बहुत एल्टिंग करनी पड़ेगी तो उसके बाद जो है आप उस वीडियो को जो है अपने चैनल पर अपलोड करने के बाद अच्छे कासे व्यूस और मोनिटाइज भी कर सकते हैं अब फॉर एग्जेंपल अब उसने मेरी वीडियो को अपने चैनल पर अपलोड किया अब मैंने तो वह अगर आपको परमिशन दे रहा है और गलती से अगर मैं कोई बैनर हूं अगर मैं देख लेता हूंगा यार यह तो मेरी वीडियो है standard YouTube license मेरे इस वीडियो पर था तो ये creative comments में क्यों डाल रहा है तो उस वीडियो को देखकर और लोग डाउलोड कर रहे हैं तो उन लोगा ने ये नहीं देखा कि उस वीडियो के मालिक कौन था, वो किसने वीडियो अपलोड किया, किसका content था और आप अगर उस वीडियो को अपलोड करते हैं तो फिर आपको strike मिल सकती है, लेकिन अगर आप उसके चैनल पर जाकर देखते हैं कि येस अगर इसने permission दे रखी है उसके जो है उसके बाद जो है आप creative comment के वीडियो को use जो है वो कर सकते हैं यह जो है यूटीब के legal program की अंडर आता है तो यहां पर आपको डरने की ज़रूरत नहीं है अगर उसके ऑनर ने creative comments का license दिया है तो आप जो है उसे monetize भी कर सकते हैं पैसर भी कमा सकते हैं व्यूज भी ले सकते हैं सब्सक्राइब जो है वहां से ले सकते हैं सो यहां पर जो है मैं आपको practically करके दिखाता हूं कि किस तरह से जो है आप creative comments की जो वीडियो होती है उन्हें सर्च कर सकते हैं यूट्यूब पर तो चलिए मेरे PC में चलते हैं और वहां पर जाकर मैं आपको step by step दिखाता हूं कि किस तरह सी आप यूट्यूब पर यह सर्च कर सकते हैं कि कौन कौन सी वीडियो क्रेटी common license के अंडर आती है चलिए यहांपर मैं open कर लेता हूँ YouTube को YouTube पर जाने के बाद हम search करेंगे how to make roti चलिए मैं यहांपर search कर लेता हूँ how to make roti roti search करने के बाद आप यहांपर दे सकते हैं हमें काफी सारी videos जो है देखने को मिल रही हैं यहाँ पर आ भी एप सोच रहे हूंगे कि मैंने यहाँ पर बोली विट्रेलर से सर्च कियों नहीं किया तो आप समस़काने कि जितने भी वहाँ पर ठमनेल जो है वो देखने को मिलते हैं वह मतलब मेरी ओडियंस को दिखाने लाइक नहीं थे इसलिए मैंने फॉर इंपल यहां पर सर्च किया रोटी तो आप समझ सकते हैं आप ट्रेलर्स को भी आपने आप से सर्च करने के बाद वहां पर जो है वीडियो के लिए आपके लिए आपको बिवियर के सहाटा हैं। जिस भी वीडियो को जो है आप यूज करना चाते हैं जिसने लाइसंस के लिए आपको जो है प्रमीशन दे रखी है आप वहां पर थोड़ा बहुत म्यूजिक जरूर मिक्स करें यह नहीं है कि किसी का कॉंटेंट ऐसे डाउनलोड किया और अपलोड कर दिया थोड़ा बहुत वहां पर जो है मेहनत जरूर करें वीडियो पर कुछ म्यूजिक अगर आप अच्छा देना चाते हैं बढ़िया कुछ आप उस वीडियो में लगाना चाते हैं तो आप जो है वो भी यहां पर कर सकते हैं यानकि ऐसा नहीं है कि उस कॉंटेंट को डाउनलोड किया अपलोड थोड़ा बहुत फॉर एक्जेंपल वहां पर जूरूर मिक्स कीजिए दूसरी सबसे में चीज यह ज़रूर द्यान में रखें यह नहीं है कि अब मान लीजिए जिनका यह चैनल है तो इन्होंने मान ली जब यहां पर स्टैंडर्ड लाइसंस दिया है यहां पर यहां पर यह प्रेटिव कॉम्मन्स का लाइसंस दे देता तो यह चैनल की ओनर जो है यह आपको वहां पर स्ट्राइक दे सकती है कि इन्होंने प्रमीशन नहीं दी है किसी और ने इनकी वीडियो को डाउलोड करके प्रमीशन दे दिया तो इसका मतलब यह नहीं है कि आप उस वीडियो क यहां पर हमें इन्हीं के देखने को मिल रहे हैं तो यह इन्हीं का जो है चैनल है यहां पर दे सकते हैं तो यह एक्चुली मिया इस चैनल की ओनर है तो इस तरह से जो है अगर आप किसी मूवी का ट्रेलर डाउनलोड करते हैं और उससे अपने चैनल पर अप्लोड करते हैं creative comments देखने बार ये ज़रूर दियान दीजिए उस channel का जो production house है जो उनका main channel है जो है मैं T-series की बात करूँ किसी भी सारे गामा की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पर उनके channel पर जाकर देखें कि क्या उन्होंने सची में इस चीज़ का creative comments का license दे रखा ये तो नहीं है कि उन्होंने वहाँ पर YouTube का जो standard license दिया है और कोई मेरे जैसा उस video को download करता है और अपने channel upload करता है और बोलता है कि creative comments है आप इसे use कर सकते हैं तो ये चीज़ का द्यान दीजिए अगर उसका honor permission देता है फिर ही आप creative comments के अंटर जो इस video को use कर सकते हैं आपको सिर्फ और सिर्फ ये देखना होगा उस channel पर जाने की बात कि क्या ये actually में उस video का मालिक है ये तो नहीं है कि और इसे नहीं किसी channel से जो है upload किया अपने channel पर डाल दिया और बहुत है ये creative comments के अंटर आता है अगर आपकी गलती इस चीज को लेकर अगर आप गलती कर बैठते हैं तो आपको मिल जाएगी copyright और मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि copyright मिलने के बाद आपके channel को क्या क्या बुकतना जो है वह पर सकता है अगर वीडियो बढ़िया लगी हो तो लाइक एंड शेर जरूर करें सासर अगर अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बहुत बहुत धन्यवाद आपने इतना टाइम निकाला हमारी इस वीडियो को देखने के लिए बगवान करें आपका देंग बहुत ही जादा शुम रहें